Hello student, welcome all of you in EAD online classes. मैं Pradeep Chandra, department of civil engineering. आज जो आपका टॉपिक है जिस पर हम डिस्कस करेंगे जो होगा vernier scale. ठीक है, तो vernier scale सबसे पहले तो as a civil engineering point of view अगर आप बात कर रहे हैं, as a civil engineering point of view, तो हमारे पास आपने सुना हो स्टूडेंट कि हम एक इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं थियोडोलाइट। ध्यान से सुनेंगे, थियोडोलाइट हम एक इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं जहां पर हम यूज थियोडोलाइट जो कि हम मेजरिंग करने के लिए यूज़ करते हैं vertical angle and horizontal angle. आज बखूबी जानते ही हैं आप लोग, और नहीं भी जानते तो जानना पड़ेगा ही कि जो थियोडोलाइट इंस्ट्रूमेंट हम जो टूल्स यूज़ करते हैं, इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं, तो वर्टिकल एंगल और हॉरिजॉन्टल, कहीं किसी survey वर्क में हमें ज़रूरत पड़ रहा है वर्टिकल एंगल और हॉरिजॉन्टल एंगल, क्योंकि अगर हमारे पास कहीं पर कई जगह पर अगर हमारे एंगल पता है, हमें डिस्टेंस भी अगर माना सपोज that एक लाइन मेजरमेंट आपने लीनियर मेजरमेंट किया है, माना सपोज that आपने लीनियर मेजरमेंट किया है, एक लाइन आपने ए बी ड्रॉ कर दिया चेन के हेल्प से, या सपोज that आपने टेप के हेल्प से आपने इस लाइन को मेजर कर दिया। माना सपोज that इसके किसी एंगल पर, this is the vertical angle, ये वर्टिकल एंगल ये आपने मेजर कर दिया सपोज that कोई किसी भी एंगल पर 30 डिग्री है सपोज that ये, ठीक है, तो आपका डिस्टेंस भी मेजर हो जाएगा, ठीक है ना। इसके परपेंडिकुलर अगर आओगे तो इधर वाला ये डिस्टेंस, ये वाला डिस्टेंस, मतलब कि कहीं ना कहीं हमारे पास अगर एंगल का नॉलेज है तो हमारे पास जो survey वर्क है उसके लिए बहुत आसानी हो जाता है। इसी के साथ ये जो इंस्ट्रूमेंट हमारा थियोडोलाइट, तो क्यों बता रहा हूँ मैं भी धीरे धीरे आपका समझ आ जाएगा। थियोडोलाइट इसलिए भी बता रहा हूँ मैं क्योंकि वहाँ पर हमारा जो वर्टिकल और एंगल, हॉरिजॉन्टल एंगल मेजर हम करते हैं उसके हिसाब से हम पूरा का पूरा इंस्ट्रूमेंट बहुत ही प्रिसाइज वैल्यू वहाँ पर चाहिए होता है, बहुत ही एक्यूरेट, बहुत ही प्रिसाइज वैल्यू वहाँ पर चाहिए होता है। तो हम क्या करते हैं स्टूडेंट, थियोडोलाइट पर आपने vernier scale लगा हुआ देखा होगा, vernier scale वहाँ पर अटैच होता है मेन स्केल के साथ, ठीक है। जनरल स्टूडेंट जो आपने बचपन पे देखा है, जो मीटर हमारा जो ज्योमेट्री बॉक्स होता है स्टूडेंट, वहाँ पर हमारा जो स्केल होता है मीटर स्केल होता है। This is the metre scale जो हमने पढ़ा हुआ है। देखिए ध्यान से, दो क्वेश्चन के साथ हम आएंगे, दो क्वेश्चन के साथ हम इसका यूज vernier scale को जानने की कोशिश करेंगे। पहला क्वेश्चन हमारा ये होगा कि vernier scale का यूज हमने क्यों किया है, vernier scale का इन्वेंट क्यों किया गया होगा, क्या मीटर स्केल से काम नहीं चला होगा, पहला क्वेश्चन ये है। और दूसरा क्वेश्चन का आंसर हमें ये देना पड़ेगा कि वर्नियर का स्केल का, चलो ठीक है, हमें यूज पता लग जाएगा कि क्यों यूज करते हैं। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन होगा कि vernier scale का यूज कैसे किया जाता है। ये दो क्वेश्चन के साथ ही हमारा पूरा टॉपिक खत्म हो जाएगा बस, ठीक है। अभी दो क्वेश्चनों में देखना कितना समय लगता है। देखिए हम जो है vernier scale का यूज क्यों करते हैं, उससे पहले हम स्केल के बारे में थोड़ा जान लें।
हल्का फुल्का, हल्का फुल्का इन the sense हम कंपोनेंट के बारे में जाने कि आपने थोड़ा बहुत जिन लोगों ने प्रैक्टिकली देखा भी है अपने सामने तो उनको थोड़ा फील भी हो जाएगा कि क्या चीज़ है, प्रैक्टिकली मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। होता क्या स्टूडेंट, दो कंपोनेंट हो, दो मेंबर, दो ऑब्जेक्ट है माना, सपोज that, ठीक है, सिंपल सा। यहाँ पर होता क्या है काम कि यहाँ पर दो तरह का स्केल, ये स्केल है आपका एक मीटर मेन स्केल होता है और एक इस पर अटैच होता है vernier scale. तो vernier scale जो होता है स्टूडेंट, इसको स्लाइड कर सकते हैं, vernier scale को स्लाइड कर सकते हैं, इसको फील करना स्टूडेंट, एनालाइज करना। ये वाला जो स्केल है स्टूडेंट, ये जो मैंने एफ नाम लिखा है, this is the main scale. ये जो स्केल है ये वाला, ये मेन स्केल है, ये जो दिख रहा है आपको, इसके ऊपर ये जो स्लाइड करेगा, जो रेड से मैंने बनाया, रेड कलर से, this is the vernier scale. ये vernier scale जो मैं आपको फील करा रहा हूँ, ये आपका स्लाइड होता रहेगा। कौन? Vernier scale. और आपका मेन स्केल फिक्स होता है। अब इस कंपोनेंट को थोड़ा सा मैं इसको डिस्क्राइब कर देता हूँ, कंपोनेंट के बारे में हम डायरेक्टली जाएंगे कि इसका यूज क्या है और क्यों यूज किया गया है। चलो सबसे पहले स्टूडेंट मैंने ए एंड बी लिखा है। A and B, this are lower and upper jaws. A and B, यहां पर आप बोल दो इसको ए, ये ए हो गया, ये बी हो गया, ए और बी, ए एंड बी। ये वाला जो है अपर जॉज होता है, ये वाला होता है लोअर जॉज। अपर जॉज और लोअर जॉज का काम देखो स्टूडेंट, कोई भी डायनामाइट, कोई कॉइन है या कोई भी सर्कुलेट आपका कोई मेंबर है, सर्कुलर कोई मेंबर है, तो ये माना कोई कॉइन ही समझ लो आप, ये कॉइन का डाया चाहिए माना सपोज that, ये रख दिया आपने। ये जो जॉज है आपके, जॉज है आपका लोअर जॉज है जो, तो इसके आप अटैच कर दोगे। कैसे करोगे? ये जो स्लाइडिंग होता है ना, ये जो वर्नियर, पहले तो ये जीरो पे रहा होगा, ये मेन स्केल है, this is the main scale, this the main scale. Main scale के जीरो से, मेन स्केल का जीरो ये है, इस पर ये अटैच रहा होगा पहले, इसको स्लाइड कर दिया आपने तो आपको इस पर अटैच कर दिया आपने ये सर्कल, ये कॉइन, और इसका डायमीटर आपको मिल जाएगा। डायमीटर कैसे मिलेगा, क्या मिलेगा, उसको तो हम आएंगे ही, लेकिन अभी आपको केवल इतना पता लगना है कि जो लोअर जॉज था उसने क्या किया, इनडायरेक्टली अगर आप देखें इसने आउटर डायमीटर दे दिया। क्या ये क्या देगा, ये रीडिंग लगी होगी इसमें, ग्रेजुएटेड जो लगा हुआ है इसे रीडिंग हमें पता लग जाएगा। ओके, तो इसने क्या करा स्टूडेंट, आउटर डायमीटर आपको दे दिया है। क्या दे दिया? आउटर डायमीटर आपको दे देगा, ये देगा आपको outer diameter. Okay, inner diameter जो देगा स्टूडेंट वो देगा आपको बी पार्ट। बी पार्ट का मतलब अपर जॉज। तो फाइनली यहाँ पर एक ऑब्जेक्टिव हमारा यही समझना था हमें शुरुआत में कि लोअर जॉज जो होता है वो अपर डायमीटर दे, सॉरी वो आपका एक्सटर्नल डायमीटर आउटर डायमीटर देगा lower jaws, and upper jaws जो देगा वो देगा आपको इंटरनल डायमीटर और इनर डायमीटर। ठीक है, पहला कंपोनेंट के बारे में जान गए हम, कैसे डायमीटर दे रहे हैं उस पर तो हम आएंगे ही। vernier scale जो मैंने सी लिखा है student, this is the vernier scale, जो मैंने रेड मार्क किया है ये होगा vernier scale. इसमें भी ग्रेजुएशन रहते हैं, देखो ग्रेजुएटेड रह रहा है। ठीक है, ये हो गया आपका vernier scale, this is a vernier scale. Vernier scale आपका क्या होता है, स्लाइडिंग होता रहता है। ठीक है, ये भी हो गया काम। ये होता है student metallic strip tail, metallic steel tape.
Metallic strip tape, metallic steel tail का मतलब होता है ये, इससे हम डेप्थ को मेजरमेंट करते हैं, इसको इंसर्ट करते हैं जहां पर कोई भी हॉलो सेक्शन के लिए चाहिए आपको, तो उस पर डेप्थ को भी इंसर्ट कर, इसमें भी ग्रेजुएशन रहता है, यहाँ पर ग्रेजुएटेड रहेगा अभी, तो इससे हम क्या करते हैं, डेप्थ को मेजरमेंट करते हैं इस मेटालिक स्ट्रिप से, या टेल भी इसको बोला जाता है। अब आते हैं मेन स्केल पर। ये जो एफ है स्टूडेंट, ये मेन स्केल है, ये आपका फिक्स रहेगा, this the fixed, ये अटैच रहेगा, ये फिक्स रहेगा और इसके साथ ये अटैच रहेगा जो, ये आपका स्लाइडिंग हो सकता है, कौन, vernier scale. ठीक है, मेन स्केल की बातें खत्म हो गई, ये सारा चीज आपको पता लग गया कौन सा कंपोनेंट क्या है, यस और नॉट, सब कुछ पता लग गया। अब इधर देखो, अब थोड़ा कहानी थोड़ा सा आगे करते हैं, जरा सा हम आगे कर देते हैं कहानी को। इधर देखिए, अब इधर देखिए, हम सपोज that stand, इसको मत देखिए अभी, ये वाला पार्ट, ये वाला जो लाइन मैं ड्रॉ कर दूँ एक, इसके ऊपर नहीं जाना है, इसके नीचे की बात कर रहा हूँ, इस पर देखिए, क्योंकि इसको एक साथ अगर आप देखोगे तो फिर कंफ्यूज हो जाओगे आप। ठीक है, इसको देखो पहले, यहाँ पर देखो, देखो इसका अब हम क्वेश्चन पर हैं, पहले तो कंपोनेंट हमने पढ़ लिया, हम क्वेश्चन पर आ रहे हैं कि हम क्यों vernier scale को यूज करने का हमें क्यों जरूरत पड़ा है, इस पे क्वेश्चन का हम जवाब दे रहे हैं। देखिए जो मीटर स्केल होता है स्टूडेंट, जो ज्योमेट्री बॉक्स में आप जनरली देखते हैं, जो हमने बार बार यूज भी किया होता है, इसका तो यूज हमें कम ही देखने को मिलता है, और जिन्होंने survey किया है वहीं उन्होंने तो देखा ही होगा, ऑब्वियसली थियोडोलाइट survey किया होगा। चलो अब इधर देखो, हम मीटर स्केल में क्या देखते हैं स्टूडेंट, आपका 30 सेंटीमीटर का एक फीट होता है, फीट आपने देखा होगा, जो आपका स्केल होता है फीट 30 सेंटीमीटर का होता है, 30 सेंटीमीटर आप देखते हैं क्या 30 सेंटीमीटर का होता है पूरा का पूरा फीट, मतलब कि 30 सेंटीमीटर is equal to 1 feet, yes और नॉट। तो ये आपका, मैं कहूँ तो ये आपका ऐसा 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 करके ये कहूँ मैं तो ये आपका 1 सेंटीमीटर होता है, 2 सेंटीमीटर, 3 सेंटीमीटर, 4 सेंटीमीटर, ये कंटिन्यूसली रहेगा ऐसे 30 सेंटीमीटर तक। तो मतलब कि एक डिवीजन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा 1 सेंटीमीटर, लेकिन 1 सेंटीमीटर के भी आपके सब डिवीजन देखने को मिलते हैं। इतना चीज़ तो विजुअलाइज हो रहा है ना, 1 सेंटीमीटर के भी वो होते हैं, 1 सेंटीमीटर के भी आपके सब डिवीजन, और सब डिवीजन को मैं यहाँ पर बता रहा हूँ, ये 1 सेंटीमीटर, ये 2 सेंटीमीटर, और सब डिवीजन को बता रहा हूँ आपको मीटर स्केल का। ठीक है, अब क्या देखते हो स्टूडेंट, जीरो से यहाँ से स्केल में थोड़ा सा आपका ग्रेजुएशन मार्क जो है आगे से रहता है, तो यहीं से हमको ऑब्जेक्ट को मेजर करना होता है एक्यूरेट में। तो 0 से 1, this the 1 centimetre, this the 2 centimetre. अब आपको देखना है स्टूडेंट, देखना ध्यान से कि ये जो पूरा स्केल है, ये जो पूरा एक सेंटीमीटर है, ये 1 सेंटीमीटर है क्या, और एक डिवीजन की मैं बात करूं तो एक डिवीजन कितना है, एक डिवीजन कितना है, एक डिवीजन है, मैं इसको अलग से मार्क करके दिखा रहा हूँ स्टूडेंट, ये आपका अलग से मार्क करके मैं दिखा रहा हूँ, एक डिवीजन 2 3 4, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4। अब देखो 1 2 3 4 5, ये पूरा माना 1 सेंटीमीटर है। बहुत बारीकी से समझो, आगे तभी समझ आएगा, आगे तभी समझ आएगा, इसलिए समझो। यहाँ पर 1 सेंटीमीटर है ये, मैं कह सकता हूँ कि एक ये आपका जो एक पार्ट है, this the 1 by 1, this the 1/10 part, मतलब कि 1/10 पार्ट, मतलब 1/10 सेंटीमीटर मतलब कि 1 mm, मतलब कि सीधे सीधे बोल सकते हो आप कि ये 1 mm है। नहीं समझे, नहीं समझे। अब इधर देखो, 1 सेंटीमीटर है और 1 सेंटीमीटर में आप इतने भी जानते हैं कि 10 mm होते हैं, जानते हो कि नहीं जानते हो? 1 सेंटीमीटर is equal to कितना mm? 1 centimetre is equal to 10 mm, yes और नॉट? तो 1 centimetre is equal to 10 mm, तो मतलब कि एक जो है ये एक सेक्शन ये आपका 1 mm का हो गया क्या? तभी नहीं 10 mm होगा। 1 mm, 2 mm, 3 mm, 4 mm, 5 mm, 6 mm, 7, 8, 9, 10, तभी जाके वो 10 mm होगा। मतलब कि हर एक सेक्शन होगा, each section in meter scale, each section made by 1 mm, each segment और each division made by 1 mm। मतलब कि साथ साथ आप देख रहे हैं कि ये जो इसका इस मीटर स्केल का, this is the meter scale, this is the meter scale, meter scale, yes और not, this is the meter scale, okay. और मीटर स्केल का जो आप सबसे लिस्ट जो है, सबसे मिनिमम डिस्टेंस जो आप वैल्यू दे सकते हैं वो 1 mm तक ही दे सकते हैं। इसी को बोला जाता है स्टूडेंट लीस्ट काउंट। क्या बोला जाता है? लीस्ट काउंट, LC इसको बोला जाता है, LC से इसको डिनोट किया जाता है। Least count of main meter scale is equal to 1 mm। पहला objective, least count of meter scale is, इतना आप पहले भी जानते थे, least count of meter scale is equal to 1 mm, yes और नॉट? 1 mm से नीचे आप कुछ नहीं बता सकते हो, 1 mm से नीचे आप जो है कुछ भी नहीं बता सकते हो मीटर स्केल में। अब देखो मैं इसका प्रैक्टिकली एग्जांपल भी बता रहा हूं आपको। देखिए माना सपोज आपने क्या किया, कोई डस्टर था, इस डस्टर को आप स्केल से मेजर करना चाह रहे हैं कि यार ये कितने लेंथ का है, कितना लेंथ है इसका, लीनियर मेजरमेंट कर रहे हैं इसका, इसका लेंथ क्या, आप स्केल लाए, इस स्केल से इसको मेजर करना चाहे, आप कहाँ पर सेट करोगे इसको? जीरो से, जीरो पे सेट करोगे और इसका मेजरमेंट आप लेना चाह रहे हो कि कितना लेंथ का। अब देखो स्टूडेंट, यहाँ पर अगर ये जो फीता है, ये जो स्केल है, अगर ये 1 सेंटीमीटर पर परफेक्टली कोइंसिडेंस करते तो आप लिखते थे length of this object, object it mean say that this the object it mean say that duster, तो लेंथ बोल देते length of duster is equal to 1 centimetre, साफ साफ बोल देते। ये यहाँ पर आता तो यहाँ पर क्या होता है, ये 1.5 है क्या? अगर यहाँ पर ये ऑब्जेक्ट कोइंसिडेंस यहाँ पर यहाँ करता, यहाँ पर कोइंसिडेंस कर कोइंसाइड करता तो ये क्या बोलते थे 1.5। लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है, ऐसा हो नहीं रहा है। अगर मैं कहूँ कि यहाँ पर आता तो देखो, यहाँ पर आता तो लो ये हो गया, तो ये क्या होता है, ये बोल देते आप 1.6 हो गया, या ये यहाँ पर आता तो सर ये हो गया 1.8 हो गया, देखो 1.5 6 7 8, 1.8 हो जाता, मतलब कि 1 सेंटीमीटर, 1.8 का मतलब क्या, 1 सेंटीमीटर 5 mm, यस और नॉट। इसका मतलब तो यही है ना, हर एक सेगमेंट कितने का है, 1 mm का है, तो ऐसे ऐसे 1 mm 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 बढ़ रहे हैं। मतलब कि ऐसी मैं कहूँ, देखना ध्यान से भाई, क्यों मैं इसको समय लगा रहा हूँ, मैं कहूँ कि यहाँ पर ये है अगर ऑब्जेक्ट, तो आप डायरेक्टली बोल देते हैं कि सर ये है 1 सेंटीमीटर, मतलब कि 1.2 है सर, ये देखो 1 ये हुआ होगा, ये 2 हुआ होगा, 1.2 सेंटीमीटर कहेंगे इसको, साफ साफ बोल सकते हैं। इसका 1.2 सेंटीमीटर का आप मतलब ये बोल सकते हैं कि 1 सेंटीमीटर प्लस 0.1 सेंटीमीटर प्लस 2 mm, ये भी तो बोल सकते हैं, नहीं बोल सकते हैं? चलो ठीक है, इस पर हम अभी धीरे धीरे आते हैं। इधर देखिए, अब हमारा ऑब्जेक्टिव ये है स्टूडेंट, मेन जो पॉइंट है मेरे समझाने के रीजन यहाँ पर ये है कि ये जो ऑब्जेक्टिव है, ये जो ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट हमारा यहाँ पर अभी है, कहाँ पर, यहाँ पर, इसको दिखा दो कहीं, इधर इधर यहाँ पर है ये, मतलब कि ये आपका माना सपोज ये 5 है, ये 6 है, ये 7 है और ये 8 है। ये परफेक्टली कहीं ना, ये ना ही 7 पर आपका कोइंसाइड कर रहा है और ना ही 8 पर आपका कोइंसाइड कर रहा है। मतलब कि जो लाइन आप देख पा रहे हैं, ध्यान से देखना, ये जो लाइन है स्टूडेंट, ये आपका 1.7 से लेकर 1.8 के बीच में है। ये लाइन जो है 1.7 से 1.8 के बीच में है, यस और नॉट, 1.7 एंड 1.8 के बीच में है, साफ साफ दिख रहा है। इतना आपको पता लग गया। यहां से आपने देखा कि लिस्ट काउंट जो है 1 mm का है, क्यों? क्योंकि 1 mm से नीचे आप नहीं मेजर कर सकते हैं आप में प्रिसाइज वैल्यू। कैसे कैसे कहा मैंने, इधर देखो कैसे कह दिया मैंने ये बात, इतनी बड़ी बात कैसे कह दी। देखो हमने कहा कि 1.7 है, 1.8 है। अब इस ऑब्जेक्ट यहाँ भाई मीटर स्केल में तो आप मेजर कर नहीं पाते इसके नीचे 1 mm। अब आप अंदाजे से बताओगे, अगर आपको बहुत प्रिसाइज वैल्यू के अगर आपको नॉलेज नहीं है और ना ही मीटर स्केल बता पा रहे हैं, तो आप अंदाजे से बताओगे, क्योंकि इन दोनों के बीच में है, ना ही 7 पर कोइंसाइड किया है बढ़िया से, ना ही 1.8 पर परफेक्टली जो है कोइंसाइड किया है। मतलब कि 1.7 से 1.8 के बीच में है, 0.7 से 0.8 के बीच में है। मतलब कि आप आंसर ऐसा दे सकते हो 2 3 4 5 6 7 8 9, ये दे सकते हो आंसर, ये दे सकते हो, ये दे सकते हो, और फाइनली 1.80 या 1.8 लिखें तो बढ़िया ही है।
नहीं समझे क्या? इधर नहीं दिख रहा आपको, 1.7, 1.79, 1.8, अब दिख गया, क्लियर है। देखिए ये जो वैल्यू एक्चुअल में जो ऑब्जेक्ट है, पेंसिल, पेन, कुछ भी मान सकते हैं आप, जो आप मेजर, बोतल, जो भी आप मेजर करने हैं, जीरो से आपने सेट किया होगा, इसको स्केल रखा हो यहाँ, तो ये 1.7 से 1.8 के बाद जब आप बारीकी से इसको प्रोजेक्ट करें स्केल को, ठीक है, तो ये आपको 1.7 से 1.8 के बीच में दिख रहा होगा। तो ये 1.71 भी हो सकता है, 2 3 4 5 6 7 8 9 10, मतलब कि 1.8 से 1.7 से 1.8 के बीच में ये सारी वैल्यू हो सकती हैं। किसी दोस्त ने कहा कि 1.73, किसी दूसरे दोस्त ने कहा कि 1.75 मेरा है। ऐसे तरीके से आपके इतने आंसर बन सकते हैं। मतलब कितना पता लग गया आपको कि एरर है, यहां पर क्या है, एरर है। देख पा रहे हैं ना, इस सिनारियो से ये फिनोमिना हम जो पढ़ पा रहे हैं, इससे हमें क्या सीखने को मिल रहा है कि यहाँ पर कुछ ना कुछ एरर है, क्योंकि एक्यूरेट आंसर किसी को पता नहीं है अभी, सब अंदाजे में बोल रहे हैं यार, सब अंदाजे में बोल रहे हैं, अंदाजे में तो बोल रहे हैं, यहाँ पर एक्यूरेट आंसर पता नहीं हमें। मतलब कि अगर मैं आपको मैक्सिमम एरर बोलूं, अगर मैं आपको मैक्सिमम एरर पूछूं, this is the maximum error, what will be the maximum error? Maximum error क्या बोलूं, 1.7 से 1.8 के बीच में क्या 1 mm है क्या? 1 mm है क्या? यस और नॉट? 1 mm है तो 1 mm जो है इसका मैक्सिमम एरर होगा। क्या होगा? 1 mm इसका मैक्सिमम एरर होगा। यस और नॉट? बोल सकता हूँ क्या मैं 1 mm इसका मैक्सिमम एरर है? क्लियर है? यस और नॉट? 1 mm ही इसका मैक्सिमम एरर होगा। अब देखिए हमारा vernier scale कब यूज करते हैं। अब जो ये डिफिकल्टी हमारे पास आ रही थी कि सर ये जो एरर है मैक्सिमम एरर ऑब्वियसली 1 mm ही जाएगा। देखो 1.7 से 1.8 आओ, 1.7 ये है, 1.8 ये है, इसके बीच में जो है आपका 1 mm ही है। 1 mm का ही तो डिवीजन है ये, हर एक डिवीजन कितने का होता है? 1 mm। तो मैक्सिमम एरर जो है इससे ज्यादा तो कोई एरर नहीं होगा। यहां पर देखें आप तो 0.01, 0.02, 0.03, 0.04, 0.05, 0.06, 0.07, इस तरह से आपके एरर बढ़ते जा रहे हैं। तो फाइनली मैक्सिमम एरर जो होगा स्टूडेंट 1 mm ही है। वो कितना है, कितना है मैक्सिमम एरर? बोलो मैक्सिमम एरर क्या होगा, बोलो भाई। ठीक है स्टूडेंट, तो यहाँ पर हमने सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जान लिया है। उसके बाद हम आगे जानेंगे कि vernier scale हमारा यूज कैसे करते हैं और इसका वर्क कैसे करते हैं, सॉरी। तो यहाँ पर हमने देखा स्टूडेंट कि हमारा जो मैक्सिमम एरर था, मैक्सिमम एरर जो था हमारा 1 mm का हमारा एरर था। 1 mm का मतलब क्या होता है? 0.1 सेंटीमीटर, क्योंकि आप जानते हैं कि 1 सेंटीमीटर में 1 centimetre is equal to 10 mm।
1 mm is equal to 0.1 centimetre ऐसे भी लिख सकते हैं। तो स्टूडेंट यहाँ पर हमने क्या देखा, 1.1 सेंटीमीटर हो जाएगा ये, ठीक है, यस और नॉट। तो मैक्सिमम एरर ये कैसे पता लगा, आपका जो आंसर था 1.71 से 1.7 से 1.8 के बीच में होगा, तो ऑब्वियसली 1 mm का ही है और मैक्सिमम एरर इनके बीच में ही होगा। तो ये आपने देख पाए कि हमारा जो एक्चुअली में जो स्केल था, हमारा जो ऑब्जेक्ट था आपके 1.7 से 1.8 के बीच में कोइंसाइड कर रहा था, कोइंसाइड कहीं नहीं कर रहा है, तो आपका कोई स्केल कुछ दिखाएगा, कोई स्केल कुछ मेजरमेंट कुछ दिखाएगा, तो कहीं ना कहीं एरर दिखाएगा। तो यहाँ पर स्टूडेंट अब आते हैं vernier scale का यूज। vernier scale का यूज, vernier scale का यूज क्या है, जिस तरीके से आपने देखा मेन स्केल में, मतलब कि मीटर स्केल में, ये मीटर स्केल है, मीटर स्केल में जो है 1 सेंटीमीटर के डिवीजन आपने बनाए, इसी तरीके से यहाँ पर आपने देखा यहाँ पर 1 mm के डिवीजन होते हैं और वो 10 डिवीजन होंगे, मतलब कि ये आपके क्या होंगे, 1 mm के डिवीजन होंगे, 1 mm के, मतलब कि अब आप प्रिसाइज वैल्यू निकाल सकते हैं। इस 1 mm का भी 8 से 9 जाएं, या जहां पर कहां पर गए था अब ऑब्जेक्ट ये था, 7 से 8 जाएं, माना ये है आपका 7 पॉइंट ये है और 8वां पॉइंट ये है, 7वां पॉइंट ये और 8वां पॉइंट है, तो इसके भी अंदर आपके 10 डिवीजन होंगे, 1 2 3 4 5 6 करके 10 डिवीजन होंगे, उनका भी आपका ग्रेजुएटेड मार्क रहेगा, उनका भी आप वैल्यू बता सकते हैं, मतलब कि 1/10 पार्ट आप बता सकते हैं इस 1 mm का, इस 1 mm का 1 बाई इस 1 mm का 10 पार्ट आप बना सकते हैं, मतलब कि 1/10 mm पार्ट आप निकाल सकते हैं। This will be 0.1 mm, 0.1 mm, ठीक है, 10 पार्ट आप निकाल सकते हैं। 1 mm का 10 पार्ट, मतलब कि एक पार्ट कितने का हुआ भाई, 1/10 का मतलब क्या है, एक पार्ट कितने का था, 1 mm का। समझ गए क्या कि मैंने कहा कि जिस तरह से आपने मीटर स्केल देखा था, मीटर स्केल में ये आपका 1 सेंटीमीटर का पार्ट उठाया मैंने, 1 सेंटीमीटर था ये, 1 सेंटीमीटर था ये, 1 सेंटीमीटर का मतलब कि एक डिवीजन आपका 1 mm का हुआ था। इसी तरीके से vernier scale में हम 1 mm के भी 10 डिवीजन करते हैं भाई। जैसे मैंने आपको उठा के दिखाया था कि आपका 7 से 8 के बीच में ही वैल्यू आ रही थी, यहीं पर देखो अभी आप, वैसे ये अलग फिगर है, इसको मत करना, इसको कोरिलेट। 7 से 8 में देखिए, ये बड़ा प्रोजेक्शन करके मैंने दिखाया इसलिए सिखा रहा हूँ यहीं पर। तो 7 से 8 में आपका एक पार्ट माना ये 1 mm का है, आप देखते हैं मीटर स्केल में बात कर रहा हूँ, 1 mm का है। लेकिन vernier scale में इस 1 mm का भी जो मैंने अगर आपको यहाँ पर दिखाऊं इसको, इस 1 mm का भी 10 डिवीजन होंगे, मतलब कि एक डिवीजन कितने का होगा, 1/10 क्या, क्योंकि 10 डिवीजन है, 1 2 3 4 5, तो एक डिवीजन कितने का 1/10, मतलब कि 0.1 mm।
एक डिवीजन कितने का हुआ, इधर देखो, एक डिवीजन हुआ 1/10, क्योंकि 10 डिवीजन है। 1 mm का आपका पूरा ये डिस्टेंस और एक डिवीजन में का वैल्यू हो जाएगा 0.1 mm क्या। तो ये स्टूडेंट vernier scale की खासियत, ये vernier scale की खासियत है। ध्यान से सुनो आप। अब हम पॉइंट पर आ गए, पहले क्वेश्चन का जवाब पर आ गए हैं। पहले क्वेश्चन का जवाब क्या था कि vernier scale का यूज हमने क्यों किया, क्यों जरूरत पड़ी भाई, क्यों जरूरत पड़ी? क्योंकि वो प्रिसाइज वैल्यू नहीं मिल पा रही थी, वो हम अंदाजे पर बता पा रहे थे, वो accurate value full degree of perfection नहीं मिल पा रहा था हमें, अभी भी प्रिसाइज वैल्यू नहीं मिल पा रही थी, इसके लिए हमने vernier scale यूज किया होगा। वही चाहिए भी हमें, ठीक है ना, वही चाहिए भी। तो हमने क्या किया, इस 1 mm का भी 10 पार्ट एक डिवीजन देखा, तो जब हमें ये डिवीजन मिल जाएगा तो मिल जाएगा क्या, जब भाई इतने का भी 10 डिवीजन मिलेगा तो वो तो मिल ही जाएगा ऑब्वियसली, ठीक है। तो मतलब कि यहाँ से अगर आप देखें तो 1/10 mm मतलब कि 1/10 मतलब 1 mm का 10 पार्ट किया, तो 1 mm का भी आपने 10 पार्ट किया तो वो मिल गया आपको क्या, 1 mm का 10 पार्ट किया, 1 mm का 10 पार्ट किया। जिस तरीके से 1 सेंटीमीटर का 10 पार्ट आप करते थे तो वो आपको एक छोटा सा वैल्यू मिलता था मीटर स्केल में, इसी तरीके से vernier scale में आपको जो देखने को मिलता है ग्रेजुएटेड मार्क, वो आपके 0.1 mm का दिखता है। एक डिवीजन जो होगा 0.1 mm का, मतलब कि मैं इनडायरेक्टली ये बोल सकता हूं कि vernier scale जो है वो छोटा सा छोटा वैल्यू जो है वो 0.1 जो है मेजर कर सकता है। वो क्या कर सकता है, 1/10 पार्ट को मेजर कर सकता है। 1/10, 1 mm का 10 पार्ट भी मेजर कर सकता है। इसी को बोला जाता है स्टूडेंट लीस्ट काउंट। मिनिमम से मिनिमम कितना आप मेजर कर सकते हैं। तो ये किसके लिए हुआ स्टूडेंट, ये हुआ vernier scale के लिए। बस हो गया खत्म, ऑब्जेक्टिव हमारा निकल गया। The least count of vernier scale, this is the 0.1 mm। अब कुछ रटने की जरूरत नहीं। अब बहुत से क्वेश्चन जो होते हैं स्टूडेंट, घबराना मत, हमारा जो लीस्ट काउंट होता है मिनिमम 0.1, कभी कभी यूनिट चेंज कर देता है, उस सेंटीमीटर में देते हैं जो हमारे क्वेश्चन आते हैं, कभी सेंटीमीटर में, ठीक है ना, बहुत से यूनिट कर देता है, तो यूनिट के हिसाब से वो बाद में मैं बताऊंगा आपको कैसे कोरिलेट करते हैं। लेकिन लीस्ट काउंट जो है आज हम पूरा पूरा इसको एनालाइज कर दिए कि पॉइंट लिस्ट काउंट जो जिस तरीके से आपने देखा मीटर स्केल का 1 mm आप मिनिमम वैल्यू इतना ही कर सकते हैं मेजर, और आप इसी तरीके से vernier scale भी 0.1। इसी तरीके से एक स्क्रू गेज होता है स्टूडेंट, स्क्रू गेज आपने सुना या ना सुना, शायद बचपन में थोड़ा बहुत फिजिक्स पढ़ा हो तो शायद सुना होगा ऑब्वियसली। तो स्क्रू गेज जो होता है स्टूडेंट, इस 0.1 का भी समझ रहे हो कितना प्रिसाइज वैल्यू देगा। वैसे तो हमारा काम इतने से चल जाता है, जितना अगर मैं civil engineering point of view से बात करूं तो जितने भी हमारे इंस्ट्रूमेंट लगे होते हैं, थियोडोलाइट की बात करूं या कंपास की बात करूं, जितने भी हमारे खासकर जितने भी हमारे जैसे एबनी लेवल हो गया, टोटल स्टेशन जब हम करते हैं तो जितने भी हमारा जो इंस्ट्रूमेंट है वहाँ पर हमारा थियोडोलाइट से, सॉरी vernier scale से काम चल जाता है। लेकिन फिर भी आपको थोड़ा बहुत पता होना चाहिए कि स्क्रू गेज जो होता है स्टूडेंट आपका 0.01 तक भी मेजर कर सकता है, 0.01 mm। अगर आपको कभी पूछा जाए कि least count of screw gauge, this is will be 0.01, मतलब कि 0.1 का भी कितना प्रिसाइज देगा ये, सोच रहा हो, सोचो जरा पहले कितना प्रिसाइज, कितना बारीक वैल्यू दे देगा ये। 0.1 का भी 10वां पार्ट वो होगा एक डिवीजन। 0.1 का 10 पार्ट जब आप करोगे, 0.1 का 10 पार्ट वो देगा आपको स्क्रू गेज, ठीक है। लेकिन हमें उससे लेना देना नहीं है अभी, क्लियर है यहाँ तक। तो हमारा स्टूडेंट यहाँ पर क्वेश्चन का जवाब मिल गया है कि vernier scale हमने क्यों यूज किया है। अब कैसे यूज, कैसे काम करता है उस पर आ रहे हैं, कैसे काम कैसे करेगा, ठीक है। अब काम कैसे करेगा उस पर देखना। अब इसमें इसको सबको रब कर दे रहा हूँ, ये सारी चीज़ें हो गई आपकी खत्म। अब हमारा मेन एक क्वेश्चन का तो जवाब हमें मिल गया है, बहुत अच्छे से मिल गया है कि हम vernier scale क्यों यूज करते हैं और क्या फंक्शन है उसका। अब हमारा वर्क करना हमें जरूरी है कि मैं जो आपका vernier scale है वर्क कैसे करता है, उस पर हम काम कैसे करते हैं, उसको रीडिंग कैसे देखते हैं, उस सारे चीज़ें हम सीखेंगे अभी आगे। दूसरा क्वेश्चन जो हमारा है, इन दोनों क्वेश्चन के साथ ही हम आगे टॉपिक्स को बढ़ाते हैं। अब इधर देखिए स्टूडेंट, यहाँ पर देखिए, इधर इसको देखना पहले ढंग से। ये होता है तुम्हारा vernier scale. ये वाला जो आप देख रहे हैं, ये वाला जो ब्लैक ग्रेजुएशन देख रहे हैं, इधर देखो, इसको ध्यान से देखो, ये वाला ग्रेजुएशन, ये आ रहा है इधर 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 इधर, ये आपका कॉन्स्टेंटली चलता रहेगा ग्रेजुएशन, ग्रेजुएटेड मार्क किसमें, मेन स्केल में, this is the main scale MS। और ये जो मैंने रेड दिखाया है ये आपका क्या है, ये आपका vernier scale है, this is the vernier scale, this is the vernier scale. ये क्या कर सकता है, स्लाइड कर सकता है। ये जब यहाँ पर आओगे जीरो पे तो ये कोइंसाइड कर देगा, इसका जीरो, इसका जीरो जो है ये है, इसका जीरो, इसका vernier scale का जीरो ये है, तो ये इसी पर कोइंसाइड कर देगा। अगर आपको कभी लाइन मेजर करने है, माना सपोज that ये यहीं पर कोइंसाइड कर रहा है, ये 0 0 लाइन हो गई, समझो ध्यान से, माना ये क्या कर रहा है, ये जो लाइन है, अभी आप सर्कल का डाया नहीं माना मेजर कर रहे हो, आप कोई लाइन नहीं मेजर कर रहे हो बहुत प्रिसाइज वैल्यू में, तो ये आपने क्या कर दिया, इसको कोइंसाइड कर दिया, ये वैल्यू इसको स्लाइड करके यहीं पर लाए, ला गए कौन, इसको स्लाइड करके यहीं पर लाए, 0 से 0 मैच करा दिया, 0 को 0 कोइंसाइड करा दिया, यहाँ पर करा दिया, देख लिया आपने, देखो यहाँ पर देखो साफ साफ कोइंसाइड करा रखा है। चलो अब देखो स्टूडेंट, एक होता है जो अपर वाले को मैं दिखाना चाह रहा हूँ, काला वाले को, वो मैम काला वाला जो लाइन दिख रहा है आपको टॉप में, ये आपका मेन स्केल है and it will be fixed in nature, it will be fixed, main जो मेन स्केल हो गया। और नीचे जो आपका स्केल है जो मैंने रेड से दिखाया, ये होगा आपका, इसकी जो मैंने मार्किंग दिखाई ना ये वाली रेड से, ये आपके vernier scale की मार्किंग है। This is the vernier scale and vernier scale it is the स्लाइडिंग स्केल। ये क्या होगा? स्लाइडिंग होगा। This the sliding scale. ये क्या होगा? स्लाइडिंग होगा। यस और नॉट? दो चीजें पहले समझो। ये स्लाइडिंग होते जाता है। मैंने क्या कहा है, मैं कैसे इसको फंक्शनेट कर रहा हूँ, इसको मैंने यहीं पर कोइंसाइड कर दिया, जीरो लाइन से मैंने मिला दिया, लो मिला दिया, ठीक है। अब देखिए स्टूडेंट, सबसे पहले मैं मेन स्केल को दिखाना चाहता हूँ आपको, मेन स्केल को प्रोजेक्शन में दिखाना चाहता हूँ, मेन स्केल का प्रोजेक्शन दिखाना चाहता हूँ। देखते ध्यान से देखते रहिए। माना सपोज that आपका 1 सेंटीमीटर को मैं प्रोजेक्ट करके दिखा रहा हूँ। 1 सेंटीमीटर का मतलब कि 0 से 1 सेंटीमीटर का मैं प्रोजेक्शन दिखा रहा हूँ भाई, ध्यान से देखिए। 1 सेंटीमीटर मतलब कि ये जो प्रोजेक्शन होगा ऐसा, ये वाला सेंटीमीटर, ये 1 सेंटीमीटर होगा। इसका प्रोजेक्शन मैं दिखा रहा हूँ आपको बहुत अच्छे से। 1 सेंटीमीटर जो होगा मेन स्केल ये है, this is the main scale. इसका जो 1 सेंटीमीटर का जो प्रोजेक्शन वो जो आपको दिखेगा, इसका इंटरनली प्रोजेक्शन मैं दिखा रहा हूँ आपको। अभी जस्ट पहले तो बताया कि 1 सेंटीमीटर में कितने पार्ट होते हैं, 1/10 पार्ट एक डिवीजन का होगा, मतलब कि 10 पार्ट होंगे ऑब्वियसली। 1 सेंटीमीटर मतलब क्या, 1 सेंटीमीटर का मतलब क्या है, ये 10 mm है। 10 mm का मतलब क्या, एक डिवीजन कितने mm का, 1 mm का। ओके, तो यही चीजें यहां पर मैंने आपको बताई कि this will be 1 centimetre. You means it means say that 10 mm, 1 centimetre is equal to 10 mm, मतलब कि एक डिवीजन आपका 1 mm, 2 mm, 3 mm, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mm पूरा कंप्लीट हो गया। अच्छा, अब देखिए स्टूडेंट, यहाँ पर देखिए भाई, ध्यान से देखिए आप, मुझे अब इधर देखना है, इधर देखना है। अब देखो स्टूडेंट, जो vernier scale होता है, इस vernier scale जो होता है, इसके जो डिवीजन होते हैं, अगर मैं, क्योंकि एक्चुअली हम दो तरह का वर्नियर पढ़ते हैं, लेकिन फिनोमिना दोनों प्रोसेसिंग अप्रोचिंग दोनों का सेम है, इसलिए समझो ध्यान से। दूसरा बढ़ाने की मुझे जरूरत नहीं है। अगर आप यहीं पर ये डायरेक्ट वर्नियर की कंडीशन में बता रहा हूँ, दो तरह का वर्नियर आपने नाम सुना होगा, एक डायरेक्ट वर्नियर होता है, एक रेट्रोग्रेड वर्नियर होता है, सुना है क्या? तो यहाँ पर ये मैं कहानी जो बता रहा हूँ ये डायरेक्ट वर्नियर की है, ध्यान से सुनते रहो। डायरेक्ट वर्नियर, तो इसमें क्या होता है, जब मेन स्केल की मैं बात करूँ स्टूडेंट, तो ये जो आपने ग्रेजुएटेड मार्क देख रहे हैं, जो मैं आपको प्रोजेक्ट करके दिखा रहा हूँ, एक मार्क 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ये कितना हो गया? एक डिवीजन आपका 1 mm का हो गया, दूसरी डिवीजन 1 mm, इस तरह से। अब जो ये vernier scale स्टूडेंट, इसके जो डिवीजन होते हैं छोटा सा, थोड़ा सा कम होता है। ये जो डिवीजन होता है स्टूडेंट, ये आपका कम होता है। इसके जो आपके डिवीजन होते हैं ना, ये कम होते हैं, ऑब्वियसली होंगे भाई, क्यों नहीं होंगे, ये आपके मेन स्केल हैं, तो ये क्या है, vernier scale है, इसके जो डिवीजन होंगे कम होंगे, और वो मैंने दिखाए भी हैं। सपोज that ये वर्नियर का डिवीजन आपको स्लाइडली कम दिख रहा है, दिख रहा है, ये आपका एक थोड़ा और कम हो गया, दूसरे का और कम हो गया। जीरो से ही स्टार्ट हुए थे, स्टार्ट एक ही लाइन से हुए थे रेस मारना, दोनों भाई गए थे ऐसा रेस मारते हुए, लेकिन इसके जो है कमजोरी थी थोड़ा सा, ये कम ही रेस मार पाया, ये होगा ये होगा, ठीक है। तो ये देख पा रहे हैं कि दूसरा डिवीजन, ये तीसरा हो गया, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां, थोड़ा थोड़ा अब ये बढ़ रहा है। कैसे बढ़ रहा है समझ रहे हो? डिवीजन तो पूरा ही चलता रहेगा ना वो, आठवां, और देख रहे हैं आप यहाँ पर आते आते इसका 10वां डिवीजन यहाँ पर पूरा हो गया है, यहाँ पर इसका 10वां डिवीजन पूरा हो गया इस फिनोमिना के अकॉर्डिंग ये, क्योंकि यहाँ पर ये क्या है, मेन स्केल के डिवीजन से कम है, डायरेक्ट वर्नियर का केस है तो मेन स्केल के डिवीजन से थोड़ा सा स्लाइटली कम हुआ। vernier scale में जो डिवीजन होता है स्टूडेंट स्लाइटली कम होता है, स्लाइटली लेस होता है, किसके कंपेयर में, मेन स्केल डिवीजन से। तो वही दिखा है, थोड़ा ये भी कम हुआ, ये भी इससे कम हो गया, ऐसा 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 करके। अब यहाँ पर आप देखते हैं क्या ये दिखता है आपको प्रैक्टिकली कि जो अगर ये वाला डिवीजन आपका परफेक्टली कोइंसाइड हो जाएगा, मतलब कि क्या देख रहे हैं स्टूडेंट आप परफेक्टली, आप क्या देख रहे हैं, अगर मैं आपसे पूछूं कि वन vernier scale डिवीजन, अगर मैं बोलूं कि वन vernier scale डिवीजन, ये जो वन vernier scale डिवीजन है, इस एक स्केल डिवीजन की मैं बात करूं तो ये कितने के डिवीजन के बराबर हो रहा है जी, सॉरी 10 vernier scale डिवीजन की मैं बात करूं, देखो ध्यान से समझना भाई, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। 10 vernier scale में अगर आपको कंफ्यूज हो रहा है, मैं अलग अलग ही दिखाता हूं आपको, रेड पेन से मैं लिख रहा हूं ना 10 vernier scale के डिवीजन को, तो 10 vernier scale डिवीजन देखो, एक डिवीजन, दूसरा डिवीजन, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां, आठवां, नौवां, 10वां, कितने डिवीजन हुए, 10 डिवीजन हुए। ये 10 डिवीजन जो है मेन स्केल पर आओ, मेन स्केल पर आओ तो ये 9 डिवीजन दिख रहे हैं क्या मेन स्केल में? फिर से रिपीट कर रहा हूं, इंपॉर्टेंट है। आपका जो vernier scale स्टूडेंट, क्योंकि डायरेक्ट वर्नियर की कहानी है और वहां पर जो मेन स्केल के डिवीजन होते हैं उससे स्लाइटली कम होता है vernier scale में डिवीजन। इसके अकॉर्डिंग आप देखें तो 9 पर एक परफेक्टली कोइंसाइड कर गया, और इसके अकॉर्डिंग आप देख पा रहे हैं कि vernier scale के जो डिवीजन है स्टूडेंट 10 डिवीजन जो है, देखो एक डिवीजन, 2 3 4 5 6 7 8 9, देखो एक डिवीजन, दो डिवीजन, 3 4 5 6 7 8 9 10 डिवीजन, ये जो बराबर हुए यहां पर आ जाओ आप इस लाइन को, एक डिवीजन, 2 3 4 5 6 7 8 9, कितने डिवीजन के बराबर हुए, 9 डिवीजन हुए मेन स्केल में, 10 डिवीजन हुए vernier scale में, और 9 स्केल बराबर हुए उसके 9 इसी लाइन के बराबर कर दिया ना। मतलब कि मैं इनडायरेक्टली बोल सकता हूँ कि 10 vernier scale division it equal to 9 main scale division, yes और नॉट। मतलब क्या मैं आपको पूछूं कि एक vernier scale डिवीजन का वैल्यू, तो आप एक सेकंड में जवाब दे दोगे सर हमारी मैथ्स बहुत अच्छा है, ये हो जाएगा 10 MSD, yes और नॉट। बोल सकते हो क्या, यस और नॉट बोल सकते हो, यस और नॉट। तो मतलब कि यहाँ पर चलो, तो हमने देखा स्टूडेंट, यहाँ पर थोड़ा शायद साउंड नहीं आया हो, कोई नहीं, मैं फिर से बता दे रहा हूँ क्या हुआ था। हमने यहाँ पर सीखा कि 1 VSD is equal to हमारा जो है 10 VSD। 10 VSD का मतलब होता है कि 10 डिवीजन, 10 vernier scale, मतलब vernier scale में जो 10 डिवीजन थे, एक डिवीजन 2, एक डिवीजन 2 3 4 10 डिवीजन जो बराबर हो रहे हैं vernier scale में, वो आपके 9 डिवीजन के बराबर होते हैं मेन स्केल में। वो 9 डिवीजन के बराबर हो रहे हैं vernier scale में, ठीक है। अभी कुछ घबराओ मत, इतना देखो जितना मैं बता रहा हूँ। 10 डिवीजन बराबर हो रहे हैं 9 मेन स्केल डिवीजन के, तो मतलब कि 1 vernier scale डिवीजन जो होगा 9/10 mm का होगा, 9/10 mm का होगा, 0.9 mm हो गया। 1 VSD is equal to vernier scale में जो डिवीजन होगा वो 0.9 mm का होगा। 1 VSD is equal to point. ये चीज दिखा रहा हमें स्टूडेंट एक्चुअली में। यहाँ पर जब हमने जीरो से कोइंसाइड किया इस चीज को, इसको यहीं पर जीरो पर रखा, तो हमें यहाँ पर जब देखें हम तो ये वाला जो डिफरेंस है, तो यहाँ पर कितने का डिफरेंस ये शो कराएगा। जब हम किसी कॉइन को रखेंगे या किसी लेंथ को मेजर कर रहे होंगे तो यहाँ पर हमें कितने का डिफरेंस दिखेगा, ये 0.1 का दिखेगा। 1/10 का मतलब क्या है, 0.1 का। जब यहाँ पर देखें तो ये वाला जो डिफरेंस है स्टूडेंट, ये वाला डिफरेंस कितना हो जाएगा, 0.2 का। यहाँ पर आ जाए हम यहाँ पर तो ये डिफरेंस दिखेगा 0.3 का। ऐसे यहाँ पर आए तो ये डिफरेंस दिखेगा 0.4 का। कहाँ पर दिखेगा ये डिफरेंस, इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस दिखेगा, ठीक है ना, इसके और इसके बीच में जो डिफरेंस दिखेगा वो दिख रहा है। और समझ रहे चीजों को, ये जो चीजें हैं, ये जो डिफरेंस किसका दिखा रहा हूं मैं, ये चीजें मैं बता रहा हूँ। ये जब आप यहाँ पर जब लेंथ मेजर करोगे तो वो डिफरेंस दिखाएगा वो, इस जीरो लाइन पर, इस जीरो में वो डिफरेंस दिखेगा, यहाँ पर वो डिफरेंस दिखेगा वो, उसी से हम क्या कर देंगे, लेंथ मेजरमेंट कर देंगे। ये जो डिफरेंस है ना, यही है वो, भाई जब आपका ये जीरो ही है इसका मतलब तो कोई लेंथ मेजर ही नहीं कर रहे हैं आप, जब डिफरेंस ही नहीं दिखा रहा है इसका मतलब कोई लेंथ मेजर ही नहीं किया आपने। ये जो डिफरेंस बढ़ता रहेगा ना, नहीं समझ रहे हो चीजों को। देखो ये आपका मेन स्केल है, इसके ऊपर आप अटैच कर रहे हैं तो जीरो पर इसको कोइंसाइड करो, इसका मतलब कुछ नहीं छेड़छाड़ कर रहे हैं आप। जैसे जैसे डिफरेंस बढ़ेगा, अगर ये डिफरेंस एग्जैक्ट अगर यहाँ पर दिख जाता तो आप लिख लेते इसको जो भी आपकी स्केल है एग्जैक्ट पॉइंट, लेकिन स्केल एग्जैक्ट नहीं दिखे तो आपका एक एक चीज़ों पर आप निकाल रहे हैं, एक एक पॉइंट पर 1/10 पार्ट भी निकाल रहे हैं। देख रहे हो इतना डिफरेंस आपको मिल रहा है 0.1, 0.2, 0.3, तो ये vernier scale से ही तो निकल पाएगा। जैसे हमारा यहाँ पर ये वाला जो डिफरेंस है, ये डिफरेंस कितना होगा, 0.3 का होगा, 0.3 mm का। ऐसे यहाँ पर देखा आपने जो ये कितने का आया, 0.9 mm का। तो ये 0.9 mm का डिफरेंस आपको दिखेगा एक vernier scale डिवीजन में पूरा, ठीक है। चलो ये तो हो गया कहानी खत्म। अब इतना पता लग गया आपको कैसे हम vernier scale का यूज करते हैं। वर्क करना सब समझ गए, वर्क सबको समझ आ गया कि ये जो आपका 0 0 पे जो डिफरेंस देगा, जैसे मैंने आपको कहा ये हल्का सा जो डिफरेंस दिख रहा है तो कितने का डिफरेंस है, वो 0.1 है। ये 0 0 पे दिखेगा, यहाँ पर दिखेगा वो, यहाँ पर देखा 0.2 का, मतलब 2/10 था वो जो मैंने यहाँ पर लिखा था 2/10, 0.2 का डिफरेंस 0 0 पे ही दिखेगा, ठीक है। ये हो गया कहानी खत्म, क्लियर है। अब देखो ये भी आप समझ गए, ये मैंने आपको बखूबी दिखाया कि ये VSD वगैरह 0.9 का। अब देखिए स्टूडेंट, देखिए ध्यान से समझना कि मैं आपको ये चीज लिखूं कि अगर मैं लिखूं इसको कि n number बोल देता हूं, n का मतलब कि n का मतलब है number of division in vernier scale, n का मतलब है कि number of division in vernier scale, okay. And यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जो कोइंसिडेंट कर रहा है, अगर आपको कहें यहाँ पर जो कोइंसाइड कर रहा है तो यहाँ पर ये n-1 हो रहा है क्या, ये 10 में से 1 घटाओगे तभी ना 9 आएगा, तो मतलब कि ये n-1 हो रहा है क्या। अब समझ रहे हैं हम ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से हम देख रहे हैं चीजों को। अगर ये 10 n को इसको vernier scale में जो डिवीजन है उसको n number दे दिया आपने, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि n-1 है। This is the direct to vernier scale, this is the direct vernier scale. इसके जस्ट उल्टा, बस हमारा कोरिलेट हो गई ये चीजें। पहला हमने सीखा इसका फंक्शन, इसके कंपोनेंट, इसका फंक्शन क्या है, ये जो डिफरेंस है इस डिफरेंस का पता लग पाया, इसी के बेस पर हम मेजर कर पा रहे हैं एक एक चीजों को, ठीक है। हमारा इतना बारीक चीजें, इतना प्रिसाइज वैल्यू भी देख रहा है, 1/10 पार्ट, 1/10, 1 mm का 10 पार्ट भी ये दे सकता है, ये समझ रहे हैं आप vernier scale से। दूसरा चीज हमने ये सीखा यहाँ से कि हमारा हो क्या रहा है कि जो डायरेक्ट वर्नियर केस है उसमें आपका अगर n division vernier scale में है, उसके n-1 division हो जाएगा मेन स्केल में। इस तरह से ये सेटअप रहता है, क्लियर है। इसी के जस्ट उल्टे मैं लिखा नहीं रहा हूं, इसी के जस्ट उल्टे n vernier, अगर आपके यहाँ पर n scale है, n जो होता है मेन स्केल में अगर मेरा n है यहाँ पर मेन स्केल में, vernier scale में, तो मेन स्केल में आपके n+1 हो जाता है। नहीं समझे, मैं फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। डायरेक्ट वर्नियर में n division है अगर, तो मेन स्केल में हो जाएंगे n - 1 division. Vernier में अगर n है, ऐसी रेट्रोग्रेड जो वर्नियर होता है, स्केल होता है, उसमें अगर vernier scale में 9 डिवीजन n division है तो उसमें हो जाएगा n+1 division. बस इतने का ही फर्क है, सारा का सारा फंक्शन सेम है, काम सेम है, सब कुछ, कोई टेंशन नहीं लेना है। कहाँ पर कोइंसाइड हो रहा है वो तुम्हारा n+1 पे कोइंसाइड होगा। अब इधर देखो, देखना हमने क्या देखा स्टूडेंट कि अगर आपको देखें एक डिवीजन को मैंने डिनोट कर दिया है मेन स्केल में, एक डिवीजन को लेंथ ऑफ वन डिवीजन मैंने क्या कर दिया, मैं अलग से भी लिख दूं इसको, बोल दूं मैं length of one division, length of one division है ये, लेंथ ऑफ वन डिवीजन किसमें है ये, on main scale, this the MS main scale. और वी को मैं डिनोट कर रहा हूं length of vernier one division, one division on vernier scale, one division on vernier scale. बस इतना चीज समझो पहले शुरुआत में, ध्यान से देखो। जो आपका मैंने डिनोट किया है एस, देखो यहाँ पर काले पेन से एस, ये एस क्या है, लेंथ ऑफ वन डिवीजन, एक डिवीजन का लेंथ किसमें, मेन स्केल में। और जो मैंने वी लिखा है, वी क्या है जी, वी है स्टैंड आपका लेंथ किसका, एक डिवीजन का किसमें, vernier scale में, length of one division in vernier scale. Okay, इतना समझ गए आप। चलो अब देखिए स्टूडेंट, मैंने एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर लिखी है, इसको समझना। मैंने क्या लिखा है, S into n minus 1 is equal to n into V। क्या क्या लिख दिया सर आपने, ये तो समझ ही नहीं आया हमको। अब देखो ध्यान से समझो, यहाँ पर कोइंसाइड किया ये, तो यहाँ पर पूरे डिवीजन कितने हो गए, नंबर ऑफ डिवीजन पूरे कितने हो गए मुझे बताओ, पूरे डिवीजन क्या हो गए भाई, एक डिवीजन का वैल्यू यहाँ पर देखो, मेन स्केल की बात कर रहा हूं, पहले मेन स्केल की बात कर रहा हूं। मेन स्केल में एक डिवीजन का लेंथ है एस और नंबर ऑफ डिवीजन है n - 1, यही लिखा है। और ये बराबर ही है, यही बराबर है क्योंकि नो दोनों में ही कोइंसाइड कर रहा है। ये बराबर है n division of n is the number of division on vernier scale and V is the length of one. Clear है, साफ साफ दिख रहा है। मैंने क्या किया देखो, एक डिवीजन का लेंथ, एक डिवीजन का length into total number of division, एक नंबर, समझ रहे हो चीजों को, एक डिवीजन का लेंथ किसमें, मेन स्केल में, और नंबर ऑफ डिवीजन कितने उसमें, n - 1 है, ये n - 1 है, साफ साफ दिख रहा है क्योंकि मैंने n इसको माना है। ओके, ये बराबर होगा क्योंकि ये बराबर की ही लाइन है, जीरो से अगर आप इधर चल रहे हैं, ये बराबर होना चाहिए, ये बराबर होना चाहिए इसका डिवीजन, इसका division into number of division.
into number of division. तो इसका एक का लेंथ भी लिख दिया मैंने, और टोटल नंबर ऑफ डिवीजन कितने, n हो गया, बराबर होना चाहिए क्या, तो यही लिखा है मैंने। देखो इसको n को इधर ले आओ, यहाँ ऐसे करोगे ना n minus 1 आप इधर ले आओगे इसको तो अपॉन n हो जाएगा। ये फाइनली आपका क्या हो जाएगा, 1 माइनस 1 अपॉन n ही हो जाएगा ये। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं sir, n minus 1 upon n हो जाएगा, ऐसे भी लिख सकते हैं इसको। और बाहर से आपका s है, इसको सॉल्व कर सकते हैं आप लिख, ठीक है। तो मैंने कुछ नहीं है डायरेक्टली लिख दिया है। तो s into n minus 1 is equal to n into v। ये अगर आपको समझ आए तो पूरी कहानी बहुत ईजी है, लिस्ट काउंट का फॉर्मूला निकालना बहुत ही टफ नहीं है। तो s into 1 minus 1 upon n is equal to v, and s is the one main scale division, v is the one vernier scale division या length of one scale vernier scale division. तो ये आप ऐसा लिख सकते हो क्या, ये 1 माइनस 1 अपॉन n का मतलब क्या है, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, s minus, इसको s को मल्टीप्लाई कर दो जी, s को मल्टीप्लाई कर दो अंदर, s का मल्टीप्लाई 1 में s, s का मल्टीप्लाई अंदर कर दो तो s upon n, basic चीजें हैं सर। तो यहाँ से अगर आप देखें तो स्टूडेंट मैं इसको ऐसे ला सकता हूँ, v को मैं इधर लाऊं जरा, v को इधर लाऊं, v को इधर ला गए और s upon n minus का था उधर आ गया प्लस का, तो फाइनली s minus v, नहीं समझे, इधर आपको दिख भी नहीं रहा है शायद, चलो इधर दिख नहीं रहा है, यहाँ तक दिख रहा है, यहाँ तक सब साथ है। यहाँ से कैसे लिख सकता हूँ मैं, ऑब्वियसली लिख सकता हूँ, आपने मल्टीप्लाई करा। अब यहाँ से ऐसा लिख सकता हूँ क्या मैं, s minus v equal to s upon n, yes और not. S minus v, v को मैं इधर ले आया और v s upon n को उधर ले आया। तो ये s minus we क्या है स्टूडेंट, ये क्या सिखा रहा है हमको, s minus we जो है स्टूडेंट वो है आपका एक डिवीजन का, एक डिवीजन का, ध्यान से सुनो, एक जो डिवीजन है मेन स्केल का और एक डिवीजन है जो आपका डिवीजन लेंथ है जो vernier scale, इन दोनों का जो डिफरेंस है, this is the difference. ये क्या एक्चुअली में, इसको हटा दो, ये डिफरेंस है एक्चुअली में, ये डिफरेंस है, this is the difference. ये डिफरेंस जो है ये लिस्ट काउंट ही देगा। अब मैंने आपको जस्ट पहले समझाया भी था, अगर मैं यहीं पर देखूं तो मेन स्केल का एक डिवीजन ये है, माना सपोज that ये एस है, ये आप कह भी रहे हैं, आप एस बोल रहे हैं और इसको बोल रहे हैं वी, तो एस माइनस we करोगे यही तो वो डिफरेंस देगा, और वही डिफरेंस आपका क्या होगा, लिस्ट काउंट होगा, वही डिफरेंस आपका क्या होगा, लिस्ट काउंट होगा। और ये आपने खुद प्रूफ भी कर दिया और ऑब्वियसली हो भी रहा है। This is the 1/10 part, क्या अभी जस्ट पहले मैंने आपको समझाया भी था कि 1/10 पार्ट ही होगा, ठीक है ना, मैक्सिमम 1/10 पार्ट ही होगा। तो ये था स्टूडेंट पूरी की पूरी कहानी vernier scale की। हमने दो क्वेश्चन के साथ इसका समाप्ति कर दिया। पहला क्वेश्चन था कि इसका यूज, अब इसका कंपोनेंट क्या थे, उसके बाद हमने सीखा स्टूडेंट कि इसका वर्क कैसे होता है, लिस्ट काउंट क्या होता है, ये बखूबी आप जानते हैं। तो हमारा फाइनल लिस्ट काउंट का जो फॉर्मूला मिलेगा वो मिल गया हमको लिस्ट काउंट। अगर मैं बात भी करूं तो इस फॉर्मूले को याद कर लो आप, या तो आप S minus V रखो याद, या आप डायरेक्टली रख सकते हैं S upon N। और S क्या है जी, S क्या है, length of one division on main scale, N is the number of division on vernier scale. Okay, इस तरीके से याद रखना होता है, इस तरीके से स्टूडेंट याद रखना होता है हमको। अब देखिए इसको एग्जांपल से समझते हैं स्टूडेंट, ठीक है। सबसे पहले आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना रहता है ये वाला formula, this is a very important formula, ये और ये, ठीक है। ये आपके सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं लिस्ट काउंट को समझने के लिए, क्योंकि आगे मैं रीडिंग निकालना सिखाऊंगा तो रीडिंग निकाल, ये तो समझ गए आप, रीडिंग तो आप धीरे धीरे सीख भी रहे हैं। नेक्स्ट आपको एक मैं एग्जाम्पल समझाऊंगा आपको, वहाँ पर थोड़ा सा डिफिकल्टी हो सकती है, लेकिन उसके लिए आपको पहले चीज़ इस फॉर्मूले को आपने समझ गए, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये मैंने रटा नहीं है, ये मैंने तरीके से बताया कि जो आपका S minus N minus, क्योंकि आप कर क्या रहे हैं, आपका एक division into number of division, एक का लेंथ, लेंथ इंटू डिवीजन का रेशियो देख रहे हैं, कुल मिला के आप लेंथ इंटू डिवीजन का रेशियो देख रहे हैं, length into division, length length into division, किसमें दोनों बराबर होने चाहिए ना। आपको देखो यहाँ पर आपके दोनों कोइंसाइड कर रहे हैं तो दोनों बराबर होने चाहिए, और वही हम बराबर कर भी रहे हैं, वही हम बराबर कर भी रहे हैं। देखो n minus 1 into एक डिवीजन इसका, ये करा मैंने, n into division कितने इसके, v मैंने उसको कहा है, डिवीजन का लेंथ कितना है v मैंने कहा है, इसके बेस पर आपने ये फॉर्मूला किया, ये डिफरेंस आया है, ये डिफरेंस आया है किसमें, ये डिफरेंस आया है, this the difference between one vernier scale division, this the difference between one vernier scale division, one main scale division to the one vernier scale division, ये डिवीजन है स्टूडेंट। क्लियर है यहाँ तक, इतना हम समझ गए हैं। अच्छा, अब देखिए थोड़ा सा हम एग्जाम्पल के थ्रू इसको समझते हैं, हल्का सा एक छोटा सा एग्जाम्पल, ये जो मैंने आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाने की कोशिश करी है, इसको समझने की कोशिश करते हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ पर हमारा जो फॉर्मूला है आप समझ गए, लो मैं इसको रब कर दे रहा हूँ पहले, ये फॉर्मूला मैं इधर लिख दे रहा हूँ जो हमने प्रूफ किया अभी जस्ट पहले, ये इसको हटा के हमने जो फॉर्मूला फाइनली जो निकाला, यहाँ पर देखा हमने कि S minus V ये देगा हमें लिस्ट काउंट, मतलब कि S upon N, ये होगा हमारा लिस्ट काउंट, ये हमें लिस्ट काउंट देता है, this is the least count, ये देगा स्टूडेंट लिस्ट काउंट, यही डिफरेंस जो है लिस्ट काउंट है, मैंने बखूबी आपको समझा दिया है, ये जो डिफरेंस है यही लिस्ट काउंट देगा, ठीक है। ये 0 0 पे डिफरेंस जो क्रिएट हो रहा है ना, मैंने जस्ट पहले आपको बहुत कहानी बता दी। अब इधर देखिए थोड़ा सा इस एग्जाम्पल के जो मैंने सेट किया ये एग्जाम्पल, इस एग्जाम्पल के रूप देखने की कोशिश करते हैं क्या ये फॉर्मूला बैठ रहा है या नहीं बैठ रहा। देखिए अब देखिए वहां से S minus V, S का मतलब क्या था, S का मतलब क्या, दो तरह का फॉर्मूला यहाँ पर लीस्ट काउंट के लिए यूज हो सकता है, या तो आप S minus we करें या आप S upon N करें, तो वैल्यू आपका सेम ही आना चाहिए। यही लीस्ट काउंट का फॉर्मूला बोलते हैं। देखिए जैसे S minus we का मतलब है कि S का मतलब कि number, sorry, length of division of main scale on main scale, main scale में जो एक डिवीजन का लेंथ है तो कितना है जी, 1 mm है। कैसे पता लगा, देखो ये जो हमने प्रोजेक्शन करके आपको बताया था, ये जो प्रोजेक्शन था ये आपका कितना था, 1 सेंटीमीटर का। मैंने पहले ही आपको बता रखा है कि 1 सेंटीमीटर है। 1 सेंटीमीटर का मतलब ये कितना है, 10 mm है। मतलब कि 1 mm, 2 mm, 3 mm, 4 mm, 5, 6, 7, ये 10 mm है पूरा का पूरा। 1 सेंटीमीटर का मैंने प्रोजेक्शन करके बताया था आपको, ये चीज जो थी 1 सेंटीमीटर। ओके, तो मतलब कि 1 mm जो है यहाँ पर एक डिवीजन का जो लेंथ हो गया वो S is equal to मतलब कि आपको साफ साफ दिख रहा है 1 mm है, यस और not. V की मैं बात करूं, V का मतलब क्या है कि vernier scale में एक डिवीजन का लेंथ, और उसको पता करने के लिए मैंने आपको जस्ट पहले बताया था 1 vernier scale division is equal to 9/10 main scale division, yes और not. Just पहले मैंने बताया था क्या, ये जस्ट मैंने प्रूफ कराया था आपको। किस बेस पर कराया था प्रूफ, जैसे पहले मैंने बताया कि 10 डिवीजन जो होंगे vernier scale के वो आपके 9 डिवीजन हो रहे हैं, 9 vernier scale डिवीजन के बराबर हो रहे हैं। यहीं से आपने निकाल के देखा था, ये यहीं से आपने निकाल के देखा था कि 1 VSD is equal to 9/10 MSD, यही हो रहा था क्या। क्या मैं लिख सकता हूं इसको, जब आप फॉर्मूले में लिख रहे हैं S minus V is equal to आपको लीस्ट काउंट निकालना है, वो देगा आपको लीस्ट काउंट। देखिए कैसे दे रहा होगा, S का मतलब कि एक लेंथ, एक डिवीजन का लेंथ मेन स्केल में वो कितना था जी, 1 mm, यस और not. Minus का 1 क्या था, ये मेन स्केल डिवीजन था क्या, माइनस का V का मतलब क्या है, vernier scale का डिवीजन, vernier scale में आपका एक डिवीजन का लेंथ, तो V is equal to देखो 1 VSD, 1 VSD कितने का बराबर है, मतलब कि मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ क्या directly 9 by 9 by S minus V is equal to least count, yes और नॉट, ठीक है। 1 MSD is the S, S मतलब क्या, length of one division on the main scale is minus V, V का मतलब अभी हमने जस्ट देखा एक vernier scale डिवीजन आपका बराबर हो रहा है उसका लेंथ एक डिवीजन, VSD का मतलब क्या, इसी को तो मैं V लिख रहा हूं, एक डिवीजन का लेंथ किसमें, vernier scale में, तो ये 9/10 हो जाएगा क्या, 1/10 of MSD, this will be least count. 1 minus 9/10 क्या कितना होता है ये, बोलो ये कितना हो जाएगा जी, 10 माइनस 9, इसको सॉल्व करो तो 1/10 MSD ही होगा। This is the 1/10 of MSD, this is the least count. मतलब कि फाइनली 1/10 ऑफ MSD का मतलब क्या हो गया, 1/10 ऑफ MSD का मतलब हो गया main scale division. Main scale division का मतलब क्या हो गया, मेन स्केल डिवीजन का मतलब कि 1 mm का आपका एक डिवीजन है।
समझ रहे हो? एक डिवीजन आपका मतलब कि 1/10 का मतलब कि 0.1 mm साफ साफ दिख रहा है। अब 0.1 mm it will be least count. तो यहीं से हमें सीखने को मिलता है स्टूडेंट कि vernier scale का जो लीस्ट काउंट होता है 0.1 mm हो जाएगा। ये साफ साफ देख रहे हैं, 1/10 of MSD is equal to least count and this will be 0.1 mm is the least count. एक तरीका तो ये हो गया, ठीक है, एक तरीका ये हो गया, यहाँ से भी आप निकाल सकते हैं लीस्ट काउंट। और दूसरा तरीका अब ये वाला फॉर्मूला लगाते हैं, कौन सा? ये वाला जो मैंने कहा था S upon N वाला, समझ गए यहाँ से कैसे किया, क्लियर लिए। अब इधर देखो दूसरा तरीका देखो, दूसरा तरीका S upon N वाला, लीस्ट काउंट का फॉर्मूला हमने माना सपोज ये याद कर रखा है S upon N. S क्या था? Length of one division of main scale on main scale. Main scale का डिवीजन में आपको दिख रहा है क्या 1 mm का ये, क्योंकि 10 mm के हैं सारे, तो एक डिवीजन कितने का होगा जिसको मैं S लिख रहा हूं, 1 mm का होगा। अपॉन N कितना था, N का मतलब क्या होता है, N is the number of total division on vernier scale. Vernier scale में टोटल डिवीजन कितने, 10, तो ये कितना आया जी, ये 0.1 ही आएगा लीस्ट काउंट। ये क्या आया, 0.1 ही आएगा, बस खत्म। इस तरीके से स्टूडेंट हम लीस्ट काउंट देखना सीखते हैं, इस तरीके से लीस्ट काउंट हम देखते हैं, ठीक है। इस तरीके से लीस्ट काउंट इस तरह से मेजर करते हैं। एक क्वेश्चन हम और करेंगे स्टूडेंट।